Chhattisgarh के सरगुजा में पुलिस ने चोरों के अंतर्राज्यीय गिरोह का पर्दाफाश किया। पुलिस ने एक ज्वेलर्स की दुकान में चोरी के आरोपियों को Maharastra के नागपुर से गिरफ्तार कर लिया। सरगुजा के अंबिकापुर में एक ज्वेलर्स की दुकान में 3 महिलाएं गहने खरीदने के बहाने से आई। इन लोगों को दुकानदार ने गहने दिखाए, लेकिन जैसे ही वो गहनों का वजन करने के लिए पलटा, महिलाओं ने करीब 1.5 लाख रुपए के जेवरात चोरी कर लिए। चोरी की ये वारदात दुकान में लगे सीसीटीवी कैमरे में रिकॉर्ड हो गई, जिसके आधार पर पुलिस ने जांच शुरू कर दी। इस बीच पुलिस को आरोपियों के नागपुर में होने की जानकारी मिली, जिसके बाद सरगुजा पुलिस की विशेष टीम ने 3 महिलाओं समेत 4 आरोपियों को नागपुर से गिरफ्तार कर लिया। साथ ही उनके कब्जे से चोरी किए गए जेवरात बरामद किए।
4 आरोपियों की, जिसमें 3 महिला और 1 पुरुष, नागपुर Maharastra से उनकी गिरफ्तारी की गई है। ये पूरा गैंग जो है नागपुर Maharastra से बिलोंग करता था और ये पहली बार यहाँ पे सरगुजा में आए थे।
पुलिस ने चारों आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। ये घटना 19 अक्टूबर की बताई गई। जांच के समय पुलिस ने 200 से भी ज्यादा सीसीटीवी के वीडियो की जांच की और आखिरकार पुलिस को कामयाबी मिल गई।
उधर ईरान वर्सेस इजराइल में एक ऐसी एंट्री हो गई है जिसने ईरान की रातों की नींद हराम कर दी है, क्योंकि इस देश ने ईरान के दुश्मन इजराइल से हाथ मिला लिया है। यह देश है तुर्की। तुर्की और इजराइल के रिश्तों पर बीते एक दशक से भी ज्यादा वक्त से बर्फ जमी थी, लेकिन इजराइल ने अब तुर्की से दोस्ती का हाथ आगे बढ़ा दिया है। और वो दोस्ती ईरान और इजराइल के बीच बरसों से सुलग रही आग में घी डालने का काम कर सकती है। ईरान और इजराइल का 36 का आंकड़ा जग जाहिर है और ईरान के तुर्की से रिश्ते भी ठंडे हैं। बात चाहे सीरिया की हो, लीबिया की या फिर अजरबैजान की, ईरान और तुर्की हर जगह एक दूसरे के खिलाफ खड़े हैं। ऐसे में लोहे को गर्म देख इजराइल ने उस पर हथौड़ा मार दिया और उसके रक्षा मंत्री तुर्की पहुंच गए। एक दिन पहले उन्होंने राजधानी अंकारा में राष्ट्रपति रजब तायिब एर्दोआन और वहां के रक्षा मंत्री से मुलाकात की। एक दशक से भी ज्यादा वक्त में यह पहली बार हुआ जब इजराइल के किसी टॉप रक्षा अधिकारी ने तुर्की का दौरा किया, जिसने ईरान का बीपी हाई कर दिया, क्योंकि अगर तुर्की और इजराइल साथ आ गए तो ईरान का पश्चिम एशिया पर राज करने का सपना चकनाचूर हो जाएगा। ऊपर से तुर्की ईरान का पड़ोसी भी है। ऐसे में अगर ईरान का दुश्मन इजराइल उसके पड़ोस में आकर बैठ जाए तो ईरान के हाथ पांव फूल नहीं है। जून में ही खबर आई थी कि ईरान तुर्की में मौजूद इजराइल के नागरिकों को निशाना बना सकता है। कहा गया था कि तुर्की ने ही यह खुफिया जानकारी इजराइल को पहुंचाकर ईरान का प्लान चौपट कर दिया था। तभी से इजराइल और तुर्की की बढ़ती नजदीकियों ने ईरान की त्योरियां चढ़ा दी थी। ईरान की टेंशन जायज भी है, क्योंकि पश्चिम एशिया के इस इलाके में ईरान, तुर्की और इजराइल तीनों बड़ी ताकतें हैं। तीनों की सेनाएं भी दमदार हैं और तीनों ही एक से बढ़कर एक हथियार बनाने में भी लगे हैं। इसलिए इजराइल और तुर्की के साथ आने का मतलब है कि ईरान का खेल खत्म। यहां तक कि सीरिया में भी ईरान के सितारे ढल सकते हैं।
क्योंकि अभी ईरान सीरिया में मलाई खाने में लगा है, लेकिन तुर्की से हाथ मिलाकर इजराइल सीरिया में भी ईरान से हिसाब बराबर कर सकता है। वो इसलिए क्योंकि तुर्की की मौजूदगी सीरिया में भी है। सीरिया में ईरान और तुर्की एक दूसरे के खिलाफ लड़ रहे हैं। ईरान सीरिया की सरकार की तरफ है और तुर्की सीरिया की सरकार के खिलाफ खड़े विद्रोहियों के साथ। वहीं इजराइल सीरिया में ईरान के समर्थन वाले लड़ाकों को निशाना बनाता रहता है। ऐसे में इजराइल को तुर्की का संग मिल जाए तो वो सीरिया में भी ईरान का जीना मुहाल कर देगा। इस बीच ईरान ने इजराइल पर उसकी जासूसी करवाने का बहुत बड़ा आरोप लगाया है। ईरान ने अपने यहां से इजराइल के लिए काम करने वाले 10 लोगों को गिरफ्तार किया है, जिन्हें ईरान ने इजराइल का एजेंट बताया। ईरान का कहना है कि उस पर नजर रखने के लिए इजराइल ने अपने इन जासूसों को उसके यहां छोड़ा हुआ था, लेकिन ईरान ने दावा किया कि उसने इजराइल के प्लान पर पानी फेर दिया, क्योंकि उसने अपने पश्चिमी अजरबैजान प्रांत से उन 10 लोगों को गिरफ्तार कर लिया। ईरान ने कहा कि ये सभी लोग इजराइल की इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद के अधिकारियों के संपर्क में थे।